How to cash deposit in Allahabad Bank cash deposit machine. Allahabad Bank cash deposit machine से Cash deposit कैसे करें? जी हाँ, सही सुना दोस्तों। दोस्तों अगर आप Allahabad bank cash deposit machine से Cash deposit करना चाहते हो तो इस video को लास्ट तक देखते रहिए। video को अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, चैनल में नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कीजिए ताकि आने वाले हर video का नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप अपनी Cash deposit atm machine पर जाइए। जाने के बाद वहाँ पर आपको ठीक इस तरह से देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको कार्डलेस डिपॉजिट पर ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपका पास एक दूसरा ऑप्शन आ जाता है, सिलेक्ट योर लैंग्वेज। तो यहाँ पर आपको लैंग्वेज को सिलेक्ट करना है। मैं इंग्लिश को सिलेक्ट कर देता हूँ। इंग्लिश को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपके पास एक दूसरा ऑप्शन आ जाता है, इंटर योर अकाउंट नंबर। तो यहाँ पर आपको अकाउंट नंबर टाइप कर देना है। टाइप करने के बाद करेक्ट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। करेक्ट ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर बोल रहा है री इंटर योर अकाउंट नंबर। तो दोबारा उसको कन्फर्म करने के लिए अकाउंट नंबर टाइप करना है। टाइप करने के बाद करेक्ट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपका पास एक दूसरा ऑप्शन आ जाता है, please wait your transaction being proceed. थोड़ा सा प्रोसीड लेगा। प्रोसीड लेने के बाद आपका पास एक दूसरा ऑप्शन आ जाता है, please your name customer name. यहाँ पर बोल रहा है प्लीज़, यहाँ पर आपका नाम आएगा, उसके बाद कस्टमर नेम आएगा। तो यहाँ पर आपका नाम सही है तो कंफर्म ऑप्शन पर क्लिक कीजिए, अदरवाइज आप कैंसिल पर क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपका पास एक दूसरा ऑप्शन आ जाता है, I confirm that the cash deposit is not for any of the following purpose. तो यहाँ पर आपको इस तरह से देखने को मिलेगा। देखने के बाद यहाँ पर आपका पास एक दूसरा ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पर बोला है please confirm the purpose of cash deposit. तो यहाँ पर आपको तीन में से कोई सा भी ऑप्शन पर सिलेक्ट करना है। तो मैं simply deposit into own account पर क्लिक कर दूंगा। क्लिक करने के बाद आपका पास एक दूसरा ऑप्शन आ जाता है, enter your ten digit mobile number. तो यहाँ पर आपका सही नंबर टाइप करना है, मोबाइल नंबर टाइप करने के बाद करेक्ट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। करेक्ट ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपका पास एक दूसरा ऑप्शन आ जाता है, please wait your transaction being proceed. थोड़ा सा प्रोसीड लेगा। प्रोसीड लेने के बाद आपका पास एक दूसरा ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पर आपको इस तरह से शो करेगा। तो यहाँ पर आपको हंड्रेड रुपीज़, टू हंड्रेड, फाइव हंड्रेड, उसके बाद टू थाउजेंड। तो यहाँ पर आप कोई सा भी नंबर, कोई सा भी यहाँ पर नोट को यहाँ पर डाल सकते हैं। तो मैं सिंपली यहाँ पर आपको कोई सा भी नंबर डालने के लिए तैयार हो जाऊँगा। उसके बाद यहाँ पर आपको Cash deposit machine ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ पर आप नोट को डाल सकते हैं। डालने के बाद आपका पास एक दूसरा ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पर आपको फिर इसे इस तरह से शो होगा। तो यहाँ पर आप कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपका पास एक दूसरा ऑप्शन आ जाता है, please wait your transaction being proceed. थोड़ा सा प्रोसीड ले लेगा। प्रोसीड लेने के बाद यहाँ पर बोल रहा है your cash is being return it. तो कुछ पैसा मैं यहाँ पर रिटर्न हो चुका है मेरा, क्योंकि वो नोट ख़राब हो चुका है इसीलिए नीट रिटर्न हो चुका है। यहाँ पर आपको इस तरह से ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको cat option add cash option पर क्लिक कर देना है। ऐड कैश ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको फिर से इस तरह से देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको फिर से कैश को डालना है। डालने के बाद आपका पास एक दूसरा ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर बोल रहा है, यहाँ पर बोल रहा है एक्सेप्टेबल डायनेमो डायनेमेशन। तो यहाँ पर आपको कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपका पास एक दूसरा ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर बोला है please wait your transaction being process. थोड़ा सा प्रोसीड लेगा। प्रोसीड लेने के बाद आपका पास एक दूसरा ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पर बोल रहा है your cash has been verified. तो यहाँ पर मैं पाँच हज़ार रुपया डाला था, पाँच हज़ार रुपया मेरा पूरा डाल चुका हूँ और कॉन्फर्म मैं कर दूँगा यहाँ पर, क्योंकि मेरा ऑलरेडी यहाँ पर वेरीफाइड हो चुका है पाँच हज़ार रुपीज़। तो मैं यहाँ पर कॉन्फर्म कर दूँगा। कॉन्फर्म करने के बाद आपके पास एक दूसरा ऑप्शन आ जाता है please wait your transaction being proceed. थोड़ा सा प्रोसीड लेगा। प्रोसीड लेने के बाद बोल रहा है योर ट्रांजेक्शन इज़ कंप्लीट. तो इसी तरह से कंप्लीट हो जाएगा दोस्तों। आई होप ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, चैनल में नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। Thank you for watching this video. तब तक के लिए बाय।